संगत जी सबतों पहला गज के बलाओ फते आखो जी वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फते आज जापां गल करांगे इस कटना बारे तुसी वीडियो दे आखिरता कब बने रहो अते कमेंटा दे विच वाहे गुरु लिख के हाजरी जरूर लगवाओ जी दरबार सहब दे विच कटनामा हूंदियां तुसी आम ही सुनियां हूंगियां पर कई वार एह अलोकी कटनामा एनियां पर तक हो जांदियां हन की ना चोन वालेयानों भी मजबूर मनना पैंदा है ऐसे ही कटना एक गुर्मत परिवार दे नाल होई जिस दी गुवाही डक्टर ते अखवारां भी परंदे लई मजबूर होगी ना राजिस्तान स्टेट दे एक पिंड़ दे विच एक गुर्मुक सिख परिवार रेंदा सी जिस दे विच हर पजन सिंग जी ओना दी पतनी अते ओना दे माता पिता सान हर पजन सिंग जी राजिस्तान विच तकड़ा बिजनस कर दे सान अते ओना दी कुझ समय पहला ही व्या होया सी हर पजन सिंग दे कार एक बेटी ने जनम लेया जिसनु देखे अजेहा बिलकुल भी नहीं लगदा सी कि ओहो एक अब नोर्मल ऊची होवेगी जा उस बच्ची वीच कोई कमी होवेगी सारा परिवार भोत ही खूष सी ते ओहो बच्ची सारे परिवार दी लाडली बन गई अते उस दे चेरे तों रुखानित दी चलक मिल दी सी परिवार दे सारे मेंबर उसनू लाढ कर दे दे चुक-चुक के खड़ाऊं दे सान समा बीदा गया ते होण बच्ची दी उमर चार साल दी हो चुकी सी अधे उस बच्ची दे ले बहुत ही पर्शान होण लगा जोदों फिर हर पजन सिंग दी लड़की चार सालां दी होई ता, सारा परिवार उस बेटी दे ली बहुत ही परशान रहन लगया परिवार दी परशानी दी गल एह सी की बच्ची चार सालां दी हो चुकी सी पर हो कुझ भी नहीं बोल दी सी फिर परिवार दे मेंबरा ने बच्ची नू किसे वड़े डक्टर नू दिखाया बच्ची दे सारे टेस्ट करवाएगे अते जो गल बहार निकल के आई जो उस वेले सुनेया ता सुन के सारा परिवार हरानी दे विच पह गया डक्टर ने दस्या कि बच्ची दा ना बोलन दे पिछे एक कार्ण है कि बच्ची सुन भी नहीं सकदी पाई हर पजन सिंग जी ने केहा कि अगर बच्ची सुन नहीं सकदी ता उसनू कानवाली मशीन लगा दियो जे डक्टर ने जबाब दिता कि उस दी सुनन दी शमता पिछो ही नहीं है इस करके किसे वी यंतर जा मशीन दे नाल ओह नहीं सुन सकदी अते उस दी दुनिया दे विच कोई वी इलाज नहीं है जेकर डक्टर ने उस दा इलाज तो इनकार कर दिता ते डक्टर ने केहा कि इस दा दुनिया दे विच कोई भी इलाज नहीं है, तो हाड़ी बेटी सारी ओमर एदा ही रहेगी, डाक्टर दी एहे गल सुनके सारा परिवार बहुत ही दुखी होया, अते निराश हो चुका सी, ते पाई हर पजन सिंग जी, हर पास्यों निराश होके बेटी नू कार ले आ काफी दिना बाद, पाई हर पजन सिंग जी, गुर्दवार सहब दे विच मथा टेकन गे, ते ओहो इक पासे निराश होके बेट गे, ओथे दे गरंती सिंग ने ओना नू, ओना दे दुखी होन दा कार्ण पुछया, पाई सहब ने गरंती जी नू, सारी गाल दसी, गरंती स सिंग जी ने हर पजन सिंग दी सारी गाल सुनके केहा कि, तुसी अपने कार सुखमनी सहब जी दा पाठ जरूर करवाओ, कि गुरु सहब सत गुरु महराज साब कुछ ठी कर देंगे, हर पजन सिंग जी ने इंजी ही किता, पर पाठ कर वोंडतों बाद वी कुछ ना होया, तर वोंड दे ले केहा सी, ओहो ओना नू बजार दे विच मिले, तां गरंती सिंग हर पजन सिंग जी नू पुछन लगे, कि हुण आप जी दी बेटी कीमे है, तां हर पजन सिंग जी ने दूखी होके केहा, खाल सा जी पता नहीं साड़े नाल की हो रहा है, साड़ी बेटी हजे ताक भी बोलन नहीं लगी, हर पजन सिंग जी कैन लगे सारा परिबार भोचेंता दे विच है, ते हर पजन सिंग जी गरंती सिंग जी दे कोल रोन लग पे, एकदम गरंती जी ने केहा, जेडा काम किसे दे दरते ना होवे, जेडा काम किते वी ना होवे, शीरी ओहो कैन लगे पई हर पजन सिंग जी तुसी बेटी नू लेके दरवार सहब जाओ आते ओथे जाके बेटी नू इशनान करवा के परी करमा देविचे बैठके बेटी नाल सुखमनी सहब जी दा पाठ करो आते जदों तक पाठ खत्म ना होवे तुसी ओथों उठना नहीं पाठ समाप्त करके ही ओथों उठना है ते फिर गुरु चरना देविचे बेटी दी अर दास बेंती करनी है हर पजन सिंग जी पहला कदे वी दरबार सहब नहीं गे सान पर ओना दा गुरु चरना दे नाल बहुत प्यार सी ओहो पाई सहब दरबार सहब बेटी नू लेके पोंच गे जिमें गरंती सिंग जी ने दस्या सी एज ही ओहो शिरी गुरु रामदास जी दे सरोबरते दो बजे बेटी नू इशनान करवाया ते फिर आप इशनान करके फिर ओहो परीकरमा दे विच बैठ गे अते अपनी बेटी नू अपनी गोद दे विच बिठा के सुखमनी सहब जी दा पाठ कर दे रहे ते बेٹी सुनदी रही पाई सहब जी एकागर चीत होके पाठ करदे रहे बेटी नुवी ताकदे रहे पाठ दे दुरान एक दो बार पाई सहब जी दी बेटी ने उन आधियां अवाजां कितियां ते जी में बचा करदे हन ओमी ही करदी रही पर पाईस हैब इकागरत नाल पाठ करदे रहे फिर पाठ करन देविच कार गुरु कार देविच सेवादार सफाई करन दे ले संगत नू परिकर्मा देविच उठान लगे अते फर्सते पाणी मार के सफाई करन लगे ओना ने पाई सहब नो उठन दे ले केहा पर पाई सहब जी ओठो ना उठे अते इकागर होके अते इकागर चित होके पाठ कर दे रहे पाई सहब जी ने सारे कपड़े पाणी दे नाल गिले होगे पर ओना ने पाठ करना ना छड़ेया ओहो पाठ करदे करदे बेटी वाल देख दे रहे की कोई चमतकार होवेगा पर कुझ भी ना होया फिर पाई सहब जी दा पाठ समपूर्ण हो गया फिर ओना ने सोचया कि मेंनू अर्दास बेंती करनी चाहिदी है ओना ने फिर अर्दास किती पर फिर भी ओना दी बच्ची न नहीं बोलन लगी ते फिर ओना ने सोचया कि मेंनू अंदर जाके बच्ची दा मथाट कौना चाहिदा है ते फिर ओनर जाके बच्ची नूँ मथाट काया पर जे हो जेहा चमतकार दी ओना दे कल्पना किती सी जेहा कुझ भी ना होया इह सापकुझ देकर पाई हर पजन सिंग जी भूत निराश होगे कि बच्ची इतेवी आपके बोलण ना लगी फिर पई हर पजन सिंग जी वापिस राजिस्तान आगे फिर इका जही कटना कटी जिसदी किसे ने कलपना भी नहीं किती सी फिर छे महिन्या बाद ओह बची थोड़ा थोड़ा बोलन लगी उने जो पहला शब्द बोलेया ममी ममी सारा परिवार हैरान रहे गया फिर हर पजन सिंग जी बेटी नूँ उसे डक्टर कोल दिखाऊन दे ले लेके गे जो कैंदे सी के बची कदे भी नहीं बोलेगी डक्टर ने चेक किता था ओह भी हैरान रहे गया उसने दस्या कि आप जी दी बेटी बिल्कुल ठीक हो चुकी है ओह कैन लगया कि यह किंज हो गया तक्टर ने दस्या कि आप जी दी बेटी हुन बोलन लगी है ता इस दा मतलब अज तो छे महीने पहला जा साल पहला ठीक हो चुकी सी यह बड़ी हैरानी दी गाल है कि जो रिपोर्टा दे विच पहला सी उस दे बिल्कुल उल्ट रिपोर्टा दे विच हुन आया है ते इस दे कान बिल्कुल ठीक हो चुके हान इस करके है गला तो हड़ीया पिछले छे महीने तों सुन रही है यह सारी गाल सुन के पाई हर पजन सिंग जीनू समझा गया कि मेरी बेटी ओदों ही सही होगे इसी जदों हो दरवार सहेब मथा टेकन गे सान ते ओ फिर अपनी बेटी दे नाल दरवार सहेब मथा टेकन आये ते गुरु सहेब दा शुकराना केता सो सा संगत जी वीडियो नू लाइक आते रिष्टेदारां दे नाल शेर जरूर करें जी जे कर वीडियो वदिया लगी ता चैनल नू सब्सक्राइब कर लवो आते बेल आइकन नू दबा लेना जिसनाल साधी हर नमी वीडियो सापतों पहला तो हाड़े ताक पोँच जावेगी मिल दे हां अगली वीडियो विच ओदों तक गच के बलाव फते आखो जी वाही गुरु जी का खाल सा वाही गुरु जी की फते